हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस गाइस रोज़ रोज़ की एक सबसे बड़ी समस्या है कि हम रोज़ नाश्ते में क्या बनाएँ, तो कुछ ऐसा बनाते हैं जो बड़े और छोटों दोनों को पसंद आए, जिससे कि हमें बार बार मेहनत भी ना करनी पड़े और बड़े और छोटे दोनों ही लोग मन से खा लें। तो चलिए बनाते हैं अब सबको। ये देखिए, कुछ हमने ले लिए पोटैटो यानी आलू। आज हम बनाएँगे पोटैटो फ्राई। तो देखिए पोटैटो फ्राई कैसे बनाते हैं। और गाइस ये जो नई ट्रिक है ना, बिल्कुल अमेजिंग है, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है, बहुत मेहनत नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी है। और इसे आप Lunch box, टिफ़िन किसी में भी दे सकते हैं, आराम से बच्चे हो या बड़े आराम से खाएंगे। तो देखिए कुछ आलू लिए हैं जिनको हमने छील लिया है और ये देखिए पहले हाफ किया, फिर हाफ से फिर हाफ किया, यानी एक आलू के चार टुकड़े किए। और अब देखिए हम इस तरह से कट करेंगे, इस तरह से कट कर लेंगे, देख सकते हैं। गाइस ये रेसिपी बहुत टेस्टी है और बहुत इजी ढंग से बनती है। तो देखिए इस तरह से हम सारे के सारे इसी तरह से कट कर लेंगे अपने पोटैटो को, ठीक है। ये फिंगर फिंगर चिप्स की तरह भी कह सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे आलू कट कर लेंगे। देखिए कट करके हमने अच्छे से वॉश कर लिया है, क्योंकि आलू काले ना पड़े इस वजह से अच्छे से वॉश किया। तो देखिए वॉश करने के बाद में हम ऐसे फैला देंगे एक किचन टॉवल पर, जिससे कि इसका ऊपर का जो मॉइस्चर है वो सूख जाए। अगर ये मॉइस्चर नहीं सूखेगा तो जिस टाइम हम फ्राई करेंगे उस टाइम तेल में बहुत ज़्यादा छींटें आएंगी, जिसकी वजह से दिक्कत हो सकती है। तो देखिए ये सारे हमारे सूख चुके हैं और ये ऑयल भी हो चुका है। देखिए ऑयल हमारा अच्छे से हो चुका है। तो चलिए इसमें दे डाल देते हैं अपने पोटैटो फ्राई। देखते रहिए, अगर लास्ट में हम ट्रिक बताएंगे आपको कि कैसे क्या करना है, जिससे कि आपके बिल्कुल पोटैटो फ्राई बिल्कुल बेकार नहीं होंगे, बहुत अच्छे से होंगे। तो इस तरह से उलटते पलटते हम सेक लेंगे और अच्छे से सेकेंगे। करीब करीब एक पोटैटो फ्राई में एक बैच सेकने में लगभग पाँच मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से देखिए फ्राई हो चुके हैं हमारे एक बैच। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कितना टेस्टी कलर आया है, आप देख सकते हैं एकदम यम्मी और टेस्टी कलर। बच्चे तो एकदम इसके दीवाने होने वाले हैं। तो ये देखिए अब हम ये निकाल कर रख लेंगे और दूसरा बैच भी हम डाल देंगे और उसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। एक बात और गाइज, अब हम आपको बताते हैं इसकी ट्रिक। देखिए इसको हम गरम गरम निकालेंगे, मगर टिश्यू पेपर पर नहीं निकालेंगे। अगर आप टिश्यू पेपर पर निकाल देंगे ना तो इसमें फिर मसाले नहीं चिपकेंगे। तो कुछ मसाले अब ऐड करते हैं, आप देख सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये है ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, अब अब हम इसमें डालेंगे अपना होममेड मसाला नमक, जिसको हमने ऐड किया था, बनाया था, जो कि आपने वीडियो में देखा होगा हमारी पिछली वीडियो में। तो इसमें सारे मसाले भुने हुए थे, इस वजह से हमने उसे फ्राई किया है और इसे अब हम इस तरह से चलाते हुए पकाए, मिक्स करेंगे। और एक बात, अब इनकी हम एक ट्रिक बता देते हैं आपको। पोटैटो फ्राई जितने भी फ्राई करने हैं, उनको एक बार में ही एक बैच में डालें। ये नहीं है कि आधा डाल दिया, थोड़े दो तीन मिनट बाद हमने फिर से और डाल दिया, तो वो नहीं करना है, वरना इवन नहीं पकेंगे पोटैटो फ्राई। और ज़्यादा कुछ नहीं इसमें करना है, तीखा चटपटा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। गाइस, अगर आप तुरंत सर्व करना चाहते हैं तो इसमें नींबू वगैरह डाल सकते हैं, और हम नींबू नहीं ऐड कर रहे हैं, हमने ऐसे ही रखा क्योंकि हमें Lunch box में देना है। तो ये देखिए, हमने चाट मसाला भी ऊपर से डाल दिया है और मिक्स कर दिया है। देखिए, अगर आप नींबू वीबू डाल देंगे तो खट्टा, थोड़ा सा खट्टा खट्टा वट्टा हो जाएगा। अगर आप ऐसे ही नींबू डाल कर रख लेंगे तो वो ख़राब, मतलब सौगी सा हो जाएगा। तो तुरंत सर्व करते समय नींबू ऐड करें। और अगर आप खट्टा भी चाहते हैं और सोगी भी ना हो तो उसमें आप आमचूर पाउडर डाल सकते हैं खट्टास के लिए। तो ये हमारी आज की रेसिपी, ये बच्चे और बड़ों सभी को पसंद आने वाली, एकदम फ़ैन होने वाले हैं। साथ तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।